बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
नमस्कार, मैं आचार्य विनोद भारद्वाज आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। आज का खास कार्यक्रम बेहतरीन कार्यक्रम, जानकारी युक्त कार्यक्रम, क्योंकि भगवान शिव की पूजा हर व्यक्ति करता है। शिव कल्याण करते हैं, शिव भाग्य विधाता है। सांसों के तार शिवोहम शिवोहम का उच्चारण करते हैं तो हमारे जीवन के विघ्न बाधाएं दूर होती हैं और हर प्रकार से घर में मंगल होता है। आज हम आपको जानकारी देंगे कि भगवान शिव का प्रसाद क्यों नहीं खाया जाता, अर्थात क्यों नहीं लिया जाता, इस विषय की विस्तृत जानकारी देंगे, क्योंकि बहुत बहुत सारे भक्तगण भगवान शिव का प्रसाद लेकर के उसे खा लेते हैं। तो इस महापाप से आपको बचना होगा, इसलिए यह कार्यक्रम मैं लेके आया हूं। लेकिन इस कार्यक्रम के बारे में जानकारी दूं इसके पहले एक खास जानकारी है और वह मैं हर कार्यक्रम में लेके आता हूं। यदि आप ज्योतिषीय उपाय लेना चाहते हैं, यदि आप तंत्र टोटकों के माध्यम से अपने जीवन में आ रही बाधाओं को दूर करना चाहते हैं तो कहीं दौड़ने भागने की जरूरत नहीं, सीधे फोन उठाइए, www.astrotak.com पे जाकर के विनोद भारद्वाज प्रोफाइल को सिलेक्ट करें और अपने क्वेश्चन को भेज दें। एक छोटा सा उपाय आपके जीवन की दशा दिशा को बदल करके आपके जीवन में समृद्धि देगा। यदि आप फोन से बात करना चाहते हैं तो सादर आमंत्रित है। आज आपको हम जानकारी देंगे कि भगवान शिव का प्रसाद क्यों नहीं खाया जाता। बहुत सारे लोगों के मुख से आप सुने होंगे कि भगवान शिव का प्रसाद ग्रहण नहीं किया जाता है, अन्यथा महापाप लग जाता है। जी हाँ, यह सत्य है। भगवान शिव ही एक ऐसे देवता हैं जिनका प्रसाद नहीं ग्रहण किया जाता है और हमारी संस्कृति में जितने देवता हैं उनको प्रसाद लगा करके ही, उनको भोजन का या फल का या, या दूध का प्रसाद लगा करके ही हम पीते हैं तो अपने को सौभाग्यशाली महसूस करते हैं, अपने को पुण्यवान महसूस करते हैं। देखिए, अक्सर देखा जाता है कि शिवलिंग पे दूध चढ़ाते हुए, जल चढ़ाते हुए बहुत सारी माताएं हैं, बहुत सारे भाई हैं, वो नीचे एक जो गिलास लगा देते हैं और वही जल ले जा कर के प्रसाद के रूप में अपने घर में सबको देते हैं। तो इस महापाप से आपको बचने के लिए यह कार्यक्रम मुझे लेके आना पड़ा।
अब आप सोच रहे होंगे कि शिव का प्रसाद क्यों नहीं लिया जाता है, तो उसका प्रमाणिक मैं मैं उदाहरण देता हूं। क्योंकि भगवान शिव की जो एक तरह से पिंडी होती है, उस पिंडी के अग्रभाग में देखते होंगे एक नाग बना होता है, ऐसे आगे की ओर चलता हुआ, और एक सर्प भगवान शिव की पिंडी के ऊपर होता है। तो जो भगवान शिव के पिंडी के ऊपर होता है वो तो काल का प्रतीक है, लेकिन जो भगवान शिव के भगवान शिव के जल लहरी में वो नाग होता है, उस नाग का नाम होता है चंडेश्वर। पुराणों के अनुसार भगवान चंडेश्वर को शिवजी अपने जललहरी में धारण कर लिए। तब चंडेश्वर ने पूछा कि महाराज मेरी सेवा क्या होगी? बोले कि जो भी हमारे ऊपर प्रसाद, फूल, फल, धूप, दीप, नैवेद्य आदि अर्पित होगा वह सब तुम्हारा होगा। तब चंडेश्वर ने पूछा कि महाराज मैं क्या करूंगा? तब भगवान शिव ने उत्तर दिया कि आप उस प्रसाद को, उस पूजन की सामग्री को ग्रहण करके अपने सेवक को प्रदान कराइएगा, जो नित्य नैमित्तिक भगवान शिव की पूजा मंदिर में करता हो, अर्थात विशेष पुजारी हो। केवल उसी को दोष नहीं लगता, अन्यथा चंडेश्वर का दोष सबको लगता है। अगर चंडेश्वर का भाग अगर गृहस्थी लेके आता है तो उसका घर अपवित्र हो जाता है, उसके घर में विघ्न बाधाएं आती हैं। इसलिए जो चंडेश्वर का भाग अर्थात प्रसाद अपने घर ना ले आए, क्योंकि ये महापाप है। और इस महापाप को यदि आप भूल करके भी कर रहे हैं तो अब वीडियो देखने के बाद कतई मत करना। भगवान शिव को जो भी चीजें आप अर्पण किए हैं उसे शिवलिंग की पिंडी पे चढ़ा दें। हाँ, यदि पार्वती भगवान कार्तिकेय, नंदी या गणेश के पास रखा हुआ प्रसाद है उसे सहर्ष ग्रहण कर सकते हैं, लेकिन चंडेश्वर के ऊपर आया हुआ प्रसाद आप ग्रहण नहीं कर सकते हैं। यही शास्त्र मत है। यदि कार्यक्रम अच्छा लगा है तो ओम नमः शिवाय लिखिए और कार्यक्रम को शेयर जरूर करिएगा, क्योंकि बहुत सारे लोग भगवान शिव का प्रसाद ग्रहण कर लेते हैं और इसका उनको दोष लगता है। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।